नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Vinati Organics Ltd के बारे में। और आज Vinati Organics Ltd ने मार्च क्वार्टर का यानी क्वार्टर फोर का जो है अपना रिजल्ट डिक्लेयर किया है और ये जो रिजल्ट्स हैं काफ़ी चौंकाने वाले हैं। और इसके साथ फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और म्यूचुअल फंड्स ये लगातार जो है इसमें बाइंग कर रहे हैं। तो क्या एक मौका है यहाँ पर Vinati Organics Ltd को ख़रीदने का? तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के वीडियो में हम पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे कि Vinati Organics Ltd के जो क्यू फोर के नंबर्स आए हैं वो कैसे हैं। लेकिन उससे पहले आप यदि इस कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इसके पाँच साल के रिटर्न को चेक कीजिए। पिछले पाँच सालों में Vinati Organics Ltd ने तीन सौ अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न दिया है। केमिकल और ऑर्गेनिक सेक्टर की एक मल्टी बैगर कंपनी है दोस्तों, और इसको जब देखेंगे तो इस शेयर जो है हमेशा अप ट्रेंड में हो रहा है, लेकिन मार्केट में थोड़ा सा प्रेशर है, इसी के कारण जो है इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी है Vinati Organics Ltd को यहाँ पर खरीदने का। सेल्स की बात करें तो पिछले साल मार्च दो हज़ार इक्कीस में दो सौ अस्सी करोड़ का सेल्स हुआ था, जो इस साल सेल्स बढ़कर चार सौ छियासी करोड़ का हो गया है। यानी ईयर ऑन ईयर चेक करें तो सेल्स में चौहत्तर परसेंट की बढ़त देखने को मिल रही है। प्रॉफिट की बात करें तो जहां पिछले क्वार्टर में पिछले साल इकहत्तर करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, वहीं इस साल इस क्वार्टर में एक सौ एक करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ है। तो इस कंपनी का आप देखें तो तैंतालीस परसेंट का जो है प्रॉफिट में जंप देखने को मिल रहा है और चौहत्तर परसेंट के करीब में जो है कंपनी के सेल्स में जंप देखने को मिल रहा है। Vinati Organics Ltd के आप क्वार्टरली रिजल्ट को चेक करेंगे तो साल दर साल और क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। कंपनी की सेल्स बढ़ रही है, कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है। तो आप उसी स्टॉक्स में पैसे को निवेश करना चाहेंगे जिसकी, जिसका बिजनेस चलता हो, जो कंपनी प्रॉफिटेबल हो, क्योंकि जब कंपनी प्रॉफिटेबल होगी तभी जाकर आपको पैसे अर्न करके देगी, आपका स्टॉक प्राइस बढ़ेगा। ऐसा नहीं कि कंपनी लगातार घाटे पे चल रही है और वहाँ पे आप पैसा लगाएंगे, बिल्कुल नहीं। क्वार्टर वन में देखें तो तीन सौ छियासी करोड़ रुपए का नेट सेल्स, क्वार्टर टू में देखें तो तीन सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का नेट सेल्स और क्वार्टर थर्ड में देखें तो थोड़ा सा सेल्स में डाउन देखने को मिला था तीन सौ उनहत्तर करोड़, लेकिन क्वार्टर फोर में कमाल कर दिया चार सौ छियासी करोड़ रुपए का नेट सेल्स। लेकिन प्रॉफिट की बात करें तो क्वार्टर वन में इक्यावन करोड़, क्वार्टर टू में इक्यावन करोड़ और क्वार्टर थ्री में तिरासी करोड़ और क्वार्टर फोर में एक सौ एक करोड़। कंपनी का ईपीएस देखें, अर्निंग पर शेयर देखें तो इस समय आठ रुपये दस पैसे से बढ़कर नौ रुपये चौरासी पैसे हो गया है। और सबसे बड़ी बात, कंपनी पूरी तरह से डेप्ट फ्री है, बिल्कुल कर्ज मुक्त कंपनी है।
और जब कोई कंपनी डेप्थ फ्री होती है तो उस कंपनी का तो बात ही अलग है। कंपनी के पास देखें तो एक हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ रुपए जो है Vinati Organics Limited के पास सरप्लस मनी रिजर्व प्राइस पड़ा हुआ है। कर्ज की बात करें तो मात्र दो करोड़ रुपए का कर्ज है जो बिल्कुल ना के बराबर है। वहीं जो सबसे इम्पोर्टेंट और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट डेटा है शेयर होल्डिंग पैटर्न, प्रमोटर्स का देखें तो 74.06% का स्टेक पहले से था जो पिछले चार क्वार्टर से, लेकिन यहाँ पर एफआईआई फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने 4.45 से बढ़ाकर अपनी होल्डिंग 4.53% कर ली है। वहीं म्यूचुअल फंड्स ने 6.87% से बढ़ाकर अपनी होल्डिंग 7.4, 7.54% के करीब में कर दिया है। पब्लिक की होल्डिंग 13.87% के करीब में है Vinati Organics Limited की। टेक्निकल चार्ट की बात करें तो सत्रह सौ पचास रुपये जो है इसका सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था और वहीं से स्टॉक जो है अब यू टर्न लेने की कोशिश करेगा क्योंकि रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं। मंडे को इस स्टॉक को अपने रडार पे रखिएगा। जो इसका पहला शॉर्ट टर्म का टारगेट होगा वो होगा दो हज़ार रुपये और दूसरा टारगेट होगा दोस्तों दो हज़ार दो सौ पचास रुपये, जो इसकी बावन वीक का हाई प्राइस है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।